हेलो, तो यहाँ पे देखिए फोर्टी रुपीज़ का आपका सीधा फोर हंड्रेड रुपीज़ कैसे हो सकता है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है एंड किस तरीके से मोमेंट आपको देखने मिल सकता है। सबसे पहली चीज़, ये जो फोर्टी रुपीज़ का फोर हंड्रेड हो सकता है, इसके बोलते क्या है, तो इसे कहते हैं हम हीरो एंड ज़ीरो। क्या बोलते हैं इसे? Hero and zero. अब ये फोर्टी रुपीज़ आपका फोर हंड्रेड रुपीज़ भी हो सकता है, फाइव हंड्रेड रुपीज़ भी हो सकता है। अभी इसका लॉजिक मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले तो आप ये देखिए, ये जो मोमेंटम है ये पूरा काफ़ी बढ़िया सा मोमेंटम है एंड इस मोमेंट को हमने ऑलरेडी कैप्चर करके रखा हुआ है। अब इसके बारे में जो भी लाइव मार्केट का अपडेट है वो हमने यहाँ पे करके रखा था। कहाँ पे? हमारे Free Telegram चैनल में, जहाँ पे आप देख सकते हो twelve thousand plus members already join कर चुके हैं। आज भी हमने यहाँ पे अपडेट दिया था जिसने नाइन हंड्रेड प्लस का कुछ हाई यहाँ पे लगा दिया है, ठीक है। तो अगर आपको भी ज्वाइन करना है तो ये Free Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अब हम ये भी देखने वाले कि जो हीरो जीरो होता है एंड उसके बाद में जो बड़े वाले मोमेंट कैप्चरिंग का लॉजिक होता है वो आपको कहाँ पे एंड कैसे देखने मिल सकता है। सबसे पहली चीज़, अगर आपको ये हीरो एंड ज़ीरो लेना है तो फोर्टी एंड फोर हंड्रेड वाला, तो उसके पीछे दो से तीन लॉजिक होने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये देखते हैं कि जो मार्केट का क्लोजिंग लगभग चल रहा है वो लगभग fifty two thousand six hundred and seventy के आसपास या फिर उससे थोड़ा सा नीचे, लेकिन fifty two thousand five hundred and sixty के आसपास हो सकता है। मतलब कि इस बीच में अगर होता है तब जा करके हम ये वाले जो एनालिसिस है उसे वहाँ पे ध्यान में रख देंगे एंड उसके अकॉर्डिंगली काम करेंगे। लेकिन अब अगर मार्केट का सिचुएशन ऐसा नहीं होता, मार्केट सिचुएशन चेंज कर लेता है, तो फिर हमारे पास इंपॉर्टेंट लेवल्स कौन सा रहेगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हो फिफ्टी टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड का। उस अकॉर्डिंगली यहाँ से अगर ये निकलता है तो अपना अगला टारगेट सीधा fifty two thousand nine hundred forty five का रहेगा एंड जो सेकंड इंपॉर्टेंट टारगेट हमारे लिए होने वाला है वो लगभग फिफ्टी टू थाउजेंड टू हंड्रेड का होने वाला है। अब यहाँ से दो वेरिएंट टारगेट आपको मिलेंगे, मतलब कि ऊपर के साइड में जो सीई टारगेट रहने वाला है एंड नीचे की साइड में जो पी टारगेट रहने वाला है वो दोनों के दोनों काफ़ी बढ़िया होने वाले हैं। अब ये दोनों टारगेट्स में हमें एंट्री कहाँ पे लेना चाहिए एंड एग्जिट हमें कहाँ पे करना चाहिए वो डिपेंड करेगा कि अपने रिस्क मैनेजमेंट पे एंड किस तरीके से हमारे रिस्क हम यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं उस हिसाब से। आज का जो मॉर्निंग वाला सेशन था तो हमारा मॉर्निंग मॉर्निंग में ही प्रॉफिट हो गया था काफ़ी बढ़िया सा मॉर्निंग वाले टाइम में। अगर आप देखोगे तो अर्ली मॉर्निंग यहाँ पे ही जो है ट्रेड प्लान हो जाता है एंड उसके बाद में काफ़ी बढ़िया सा प्रॉफिट भी हमारे यहाँ पे जो है वो जनरेट हो जाता है कहीं ना कहीं। लेकिन अगर इस तरीके से आपको भी लाइव मार्केट की अपडेट चाहिए, अगर आपको ये चीज़ समझ में आना चाहिए कि हमारे पास इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा है, किस बेसिस पर लॉजिक चलता है। अब आपको क्या लगता है, क्या मार्केट यहाँ पे नाइन्टी एंड टेन वाला सेटअप आज यहाँ पे फॉलो करने वाला है, क्या मार्केट नाइन्टी टेन के अकॉर्डिंगली चल पाएगा या फिर नहीं चल पाएगा, वो भी देखेंगे। अब उसके साथ साथ यहाँ पे जो टोटली फ्री वाला टेलीग्राम चैनल होता है हमारा, अगर आपने उसमें ज्वाइनिंग नहीं किया तो डेफिनेटली ज्वाइन कर लीजिए। ये totally totally free to join है Bank Nifty Option Trade, ठीक है। इसके अंदर लगभग ट्वेल्व थाउजेंड प्लस मेंबर जुड़ चुके हैं। आज भी हमने अपडेट दिया था, काफ़ी बढ़िया से जो है प्रॉफिट पॉइंट्स भी वहाँ पे बुकिंग हो चुका है।
अब ये सब एडवांस अपडेट्स, एडवांस लेवल जो होते हैं वो प्रीमियम ग्रुप में भी मिल जाते हैं आपको। तो अगर आप चाहो तो ये फ्री ग्रुप ज्वाइन करिए। फ्री ग्रुप अगर अच्छा लगता है तब जाकर के आप प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। अब जैसे मैंने कहा था आपके दो से तीन इंपॉर्टेंट लेवल देकर के रखे थे, अगर आप देख ध्यान से देखते हो तो मार्केट क्या कर रहे हैं, कहीं ना कहीं जो हमारे इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं उन लेवल्स का ना तो मार्केट ब्रेक कर पा रहे हैं ना तो मार्केट ब्रेक डाउन कर पा रहे हैं। इसका मतलब ये हो जाता है कि कहीं ना कहीं ये जो स्ट्रॉन्ग लेवल्स है हमारे पास, अगर इन स्ट्रॉन्ग लेवल्स का मार्केट ब्रेकआउट कर देता है तो फिर कहीं ना कहीं उस साइड का मोमेंटम हमें देखने के बहुत ज़्यादा हाई पॉसिबिलिटी चांसेस वहाँ पे हो सकता है। इसलिए निफ्टी फिफ्टी में हमें अगर काम करना है तो हमें क्या चाहिए इंपॉर्टेंट, हमें एक जोन पता होना चाहिए कि कौन से जोन में क्या हो सकता है, किस जगह पे हमें ट्रैपिंग मिल सकती है, कौन से लेवल से हमें जो है वहाँ पे ट्रैप हो सकने का चांस बहुत हो सकता है। अब ये वाला अगर आप ध्यान से जोन देखोगे तो यहाँ पे जो अगला टारगेट निकल के आएगा 52,970 से लेकर के 52,945 का। अब यहाँ पे ये जो टारगेट है इन दोनों लेवल्स के आसपास आपको वहाँ पे डेफिनेटली टारगेट देखने मिल सकता है निफ्टी बैंक में। लेकिन अभी एंट्री पॉइंट कहाँ पे था? अब जैसे मैंने आपको एंट्री पॉइंट बताया था कि हमारा ऑलरेडी एडवांस अपडेट हो गया था एंड कल का जो एक्सपायरी है वो कैसे मिल सकता है। अब एक्सपायरी का जो बड़ा मूव है 40 से 400 वाला, तो क्या ये कल मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा? देखिए अगर ये मूव चाहिए तो हमें उसके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें मोमेंट जो है वो फास्ट चाहिए। अगर हमें मोमेंट फास्ट मिलता है तब जा कर के हम यहाँ पे जो है कैप्चरिंग भी फास्ट में कर सकते हैं एंड जो बड़े प्रॉफिट्स होते हैं वो भी हम यहाँ से निकल के ले जा सकते हैं। ये सब चीज़ें तभी पॉसिबल होगी जब आप आपके हीरो ज़ीरो में रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करके। मतलब क्या हो सकता है, फोर्टी रुपीज़ ज़्यादा से ज़्यादा आपको ज़ीरो हो जाएगा या फिर फोर्टी रुपीज़ ज़्यादा से ज़्यादा आपको चार सौ हो सकता है, पाँच सौ हो सकता है या फिर ये छः सौ भी हो सकता है। डिपेंड करता है कि कितना मार्केट का मोमेंटम ऊपर के साइड में चल रहा है, उस हिसाब से आपको यहाँ पे जो है हीरो एंड ज़ीरो का टारगेट देखने मिलेगा एंड हीरो एंड ज़ीरो का लेवल्स देखने मिलेगा, entry levels and exit levels. अब जैसे हम यहाँ पे निफ्टी बैंक के बारे में बात कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत हम यहाँ पे निफ्टी के बारे में ही बात करते हैं ताकि दोनों के अकॉर्डिंगली हमें लॉजिक समझ में आ सके। अब देखिए अभी यहाँ पे जो है ना निफ्टी है, अब निफ्टी के अंदर ऐसी कौन सी कौन सी चीज़ें जो हमें ध्यान रखनी चाहिए। अभी निफ्टी के लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो लगभग 23,788 का रहेगा। अगर मार्केट किसी तरीके से इन लेवल्स के ऊपर निकलने की कोशिश करता है एंड मार्केट 23,845 के लेवल्स को ब्रेक करता है तो फिर कहीं ना कहीं हमें क्या हो सकता है, हमें एक चीज़ वहाँ पे देखने मिल सकती है, यानी कि मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर के साइड में जा सकता है एंड वहाँ से अगर डाउनफॉल मार्केट करना चाहता है तब जाकर के हमारा जो निफ्टी फिफ्टी है वो कहीं ना कहीं काम कर सकता है। अब अगर यहाँ पे डाउनफॉल करना ही है मार्केट्स को तो मार्केट के टारगेट क्या रहेंगे, तो वो रहेंगे लगभग हमारे 573, 500 एंड 477। ये दोनों तीनों टारगेट्स हमें वहाँ पे देखने मिल सकते हैं। अगर निफ्टी फिफ्टी डाउन साइड के मोमेंट दिखाता है, डाउन साइड का टारगेट हमें अचीव करने का मौका दिलाता है, तब जाकर के ये वाले टारगेट्स हमें वहाँ पे डेफिनेटली देखने मिल सकते हैं निफ्टी फिफ्टी में।
अब उसी के साथ में यहाँ पे जो ऊपर के साइड के लेवल्स रहेंगे वो कौन से रहेंगे वो भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो ऊपर के साइड के लेवल्स की अगर बात किया जाए तो 23,800, 23,745 एंड 23,921। अब ये दोनों तीनों लेवल्स हमें वहाँ पे देखने मिल सकते हैं निफ्टी फिफ्टी में। तो निफ्टी फिफ्टी हमारे पास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल्स है, किस तरीके से निफ्टी फिफ्टी चलने वाला है, किस तरीके से निफ्टी फिफ्टी ऊपर निकलने वाला है, किस तरीके से निफ्टी फिफ्टी नीचे की ओर आने वाला है। ये दोनों के दोनों बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए होने वाले हैं निफ्टी फिफ्टी के हिसाब से। अब हमें क्या देखना है, हमें यहाँ पे देखना है कि ये हीरो एंड ज़ीरो कैसे काम करेगा। अब जैसे मैंने आपको बताया कि फोर्टी से ये फोर हंड्रेड हो सकता है या फिर ज़्यादा से ज़्यादा ये ज़ीरो हो सकता है। मतलब कि अगर आपका हीरो ज़ीरो यहाँ पे फोर हंड्रेड होता है तो आपके लिए अच्छी बात है, लेकिन अगर ये ज़ीरो हो जाता है तो फिर क्या हो सकता है, ये अगर ज़ीरो होना चाहता है तो फोर्टी रुपीज़ का आपका लॉस होगा, लेकिन अगर आपका प्रॉफिट होना चाहता है तो कितने का होगा, सीधा फोर हंड्रेड तक जा सकता है, या फिर फाइव हंड्रेड भी हो सकता है, या फिर थ्री हंड्रेड भी हो सकता है। ये डिपेंड करेगा कि मार्केट के मोमेंट कैसे है। अब जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पे मार्केट ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है, फिर ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है, फिर सीधा चार सौ तीन सौ चले गया, तीन सौ से सीधा नीचे आ गया यहाँ पे वापस, उसके बाद थोड़ा बहुत ऊपर जाता है, फिर सीधा सीधा नीचे चले गया। या फिर मार्केट का मोमेंटम ऐसा हो सकता है कि यहाँ से मार्केट थोड़ा बहुत घूम रहा है, घूम रहा है, घूम रहा है, सीधा ऊपर चले गया एंड उसके बाद में यहाँ से और ऊपर चले गया, या फिर यही से ऊपर ना जाते हुए मार्केट सीधा नीचे आ गया। तो ऐसे भी मोमेंट होते हैं मार्केट्स के अंदर जो यहाँ पे बोलते हैं ट्रैपिंग वाले मोमेंटम। अब अगर मान लो कि यहाँ पे किसी ने अगर ये वाले जोन पे अगर एंट्री बना लिया है ऊपर की जोन में, यहाँ पे ये सोच कर कि मार्केट ऊपर जाएगा, लेकिन अभी उसके बाद मार्केट कभी ऊपर निकलेगा ही नहीं, क्योंकि उसके बाद कंटिन्यूसली मार्केट नीचे आया एंड ये यहाँ पे जीरो हो जाएगा। अब ये चीज़ सीई के साथ भी अप्लाई हो सकती है एंड ये चीज़ पी के साथ में भी अप्लाई हो सकती है। तो थोड़ा सा रिस्क मैनेजमेंट के साथ अगर करते हो काम तो आपको पता है कि आपके रिस्क मैनेजमेंट के अकॉर्डिंगली कितना लॉस होगा, तो उतना ही लॉस लेकर के आप मार्केट से जो है वो एग्जिट कर सकते हो, और फिर उतना प्रॉफिट लेकर के मार्केट से एग्जिट कर सकते हो। अगर अगर कुछ यहाँ पे रहता है तो Free Telegram चैनल में आपको अपडेट मिल जाएगा। तो ये टोटली फ्री टू ज्वाइन है, अगर आपने इसमें ज्वाइनिंग नहीं किया तो डेफिनेटली यहाँ पे आकर के आप ज्वाइन कर सकते हो। Bank Nifty option trade totally free to join Telegram channel, link है डिस्क्रिप्शन में।